चलिए आज हम देखेंगे उत्तराखंड टेस्ट सीरीज़ का भाग ग्यारह। यहाँ पर भी हम देखेंगे नदियों और तालों से जुड़े हुए कुछ प्रश्न। तो शुरू करते हैं अपना भाग ग्यारह। तो आज का पहला प्रश्न है, इनमें से कौन सा एक ताल नैनीताल में स्थित नहीं है? तो यहाँ पर दिए गए चार तालों में से कौन सा एक नैनीताल में स्थित नहीं है? तो सात ताल, खुरपा ताल, झल ताल और मलबा ताल। तो इनमें से जो झल ताल है वो नैनीताल में स्थित नहीं है, झल ताल चमोली में स्थित है। अगला प्रश्न, स्वामी ताल किस जनपद में स्थित है? तो जो स्वामी ताल है वो किस जनपद में स्थित है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा चंपावत में स्थित है स्वामी ताल। चंपावत में कुछ प्रसिद्ध ताल और हैं जो हैं श्यामला ताल और एक दो और हैं। अगला प्रश्न, मैकतोली ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तो मैकतोली जो ग्लेशियर है वो किस जनपद में स्थित है? तो यहाँ पर इसका सही आंसर है बागेश्वर। कफनी भी मैकतो मैकतोली के साथ बागेश्वर में ही स्थित है। अगला प्रश्न, देवसाड़ी ताल किस जनपद में स्थित है? तो जो देवसाड़ी ताल है उसका सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा उत्तरकाशी। अगला प्रश्न, सुकुंडा ताल किस जनपद में स्थित है? तो सुकुंडा जो ताल है वो किस जिले में स्थित है? तो सुकुंडा ताल एक झील है बागेश्वर की। जबकि एक बार एक क्वेश्चन आया था कि सुकुंडा मेला कहाँ लगता है? तो सुखंडा सुखंडा था वो, तो वो मेला लगता है चंबा न्यू टिहरी में, टिहरी में, सॉरी। अगला प्रश्न, पीटर बैरन द्वारा नैनीताल की खोज कब की गई? जो पी बैरन जिसको हम कहते हैं पीटर बैरन, उसने नैनीताल की खोज कब की? तो इसका सही आंसर है अठारह सौ इकतालीस। और जो ये पीटर बैरन था एक नमक का व्यापारी था। अगला प्रश्न, सिद्धताल किस जिले में स्थित है? तो जो सिद्धताल है वो किस जिले में स्थित है? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा चमोली। सिद्धताल चमोली में स्थित है। अगला प्रश्न है, नैनीताल झील से कौन सी नदी निकलती है? तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि नैनीताल झील से कौन सी नदी निकलती है? तो इन चारों में से एक नदी नैनीताल झील से निकलती है, तो आसान हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन देख के। तो जो बालिया नदी है वो निकलती है नैनीताल झील से। अगला प्रश्न, गोला नदी का उद्गम स्थल कहाँ है या क्या है? तो गोला नदी का जो उद्गम स्थल है इन चारों में से, तो <clears throat> ये आसान हो जाएगा। गोला नदी का उद्गम स्थल है पहाड़ पानी नैनीताल में। झलताल किस जिले में स्थित है? तो प्रश्न है झलताल किस जिले में स्थित है? तो झलताल हमने आगे बात कर चुके हैं, झलताल चमोली में स्थित है। अगला प्रश्न, सफ़ेद कमल किस ताल में खिलते हैं? तो सफ़ेद कमल के लिए कौन सा ताल प्रसिद्ध है? जैसे हमने एक क्वेश्चन देखा था कि देखा नहीं था, लेकिन ऐसे कई क्वेश्चन बनते हैं कि कौन सा ताल किस लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर जो सफ़ेद कमल के लिए प्रसिद्ध ताल है वो है श्यामला ताल, जो है चंपा श्यामला ताल जो है चंपावत में, चंपावत। अगला प्रश्न, गर्म कुंड सूर्य कुंड कहाँ स्थित है? तो जो गर्म पानी का कुंड है सूर्य कुंड, वो कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर है उत्तरकाशी में, यमुनोत्री के पास में ये है। अगला प्रश्न, भेंक ताल किस जनपद में स्थित है? तो जो ताल है भेंक ताल वो किस जनपद में स्थित है? तो इसका सही आंसर है रुद्रप्रयाग। और एक इसी के समान अगला अन्य क्वेश्चन भी आता है जिसमें आता है कि भेकल ताल, भेकल, वो ये भेंक है और वो है भेकल ताल जो है चमोली में। तो इसमें डाउट होना हो, होगा हर किसी को, तो इसको क्लियर कर लेना। भेंक ताल है रुद्रप्रयाग में और भेकल ताल है चमोली में। अगला प्रश्न, हरीश ताल किस जनपद में स्थित है? तो हरीश ताल जिसकी लोकेशन है नैनीताल में। अगला प्रश्न, बदानी ताल किस जिले में स्थित है? तो बदानी ताल जो है वो है रुद्रप्रयाग में स्थित। देखो जो बदानी ताल है और बधान क्षेत्र है वो अलग अलग है। बधान क्षेत्र चमोली में है जहाँ की बोली है बधानी, जबकि बदानी ताल है रुद्रप्रयाग में जहाँ पे रंग बिरंगी मछलियाँ दिखती हैं। अगला प्रश्न, रालम ग्लेशियर किस जिले में स्थित है? तो ज़्यादातर ग्लेशियर ऊपर के तीन ही जिलों में मिलते हैं क्योंकि वही महान हिमालय है, जैसे उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़। थोड़ा बहुत रुद्रप्रयाग, टिहरी और बागेश्वर में देखने को मिलते हैं। इन छः के अलावा कहीं भी ग्लेशियर नहीं होते हैं क्योंकि महान हिमालय की स्थिति सिर्फ इन छः जिलों में ही है। तो जो रालम है वो है पिथौरागढ़ में। अगला है, राज्य का दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? तो राज्य का सबसे बड़ा ग्लेशियर हम जानते हैं गंगोत्री है। तो दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर है पिंडारी। और अगर कुमाऊं की बात करें तो कुमाऊं का है मिलम, क्योंकि पिंडारी तो दोनों में है। तो राज्य का सबसे बड़ा ग्लेशियर है गंगोत्री, जबकि दूसरा सबसे बड़ा है पिंडर पिंडारी, तीसरा है मिलम। पर अगर कुमाऊं का सबसे बड़ा ग्लेशियर कहेंगे तो वो है मिलम। ठीक है। अगला प्रश्न, कौन सा ताल सदैव बर्फ से ढका रहता है? तो कौन सा ऐसा ताल है जो सदैव बर्फ से ढका रहता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यमताल। अगला प्रश्न, राजहंस के लिए प्रसिद्ध ताल है। तो राजहंस के लिए कौन सा ताल प्रसिद्ध है? तो इनमें से ये सही आंसर है मंसूर ताल। मंसूर ताल राजहंसों के लिए प्रसिद्ध है, जो है न्यू टिहरी में। गिरिताल किस जिले में स्थित है? तो गिरिताल किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उधम सिंह नगर। और उधम सिंह नगर में एक अन्य ताल है जिसका नाम है द्रोण ताल। अगला अभी ख़त्म हो चुका है आज के बीस क्वेश्चन, बीस के बीस सही है। तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चन।